Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे से होंगे। तो एक बार फिर कुछ न्यू से कुछ अलग से आपके साथ टिप्स शेयर कर रही हूँ। पसंद आए तो दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, अक्सर ही हम हाउसवाइफ होते हैं ना, रोज़मर्रा के काम करते करते आपने देखा ही होगा कि हमारे जो नेल्स की कंडीशन है ना, उनकी तो बैंड ही बज जाती है। कभी-कभी तो उनमें हल्दी जैसे दाग लग जाते हैं, पीला पीलापन सा आ जाता है। तो इनको दूर करने के लिए बहुत ही बढ़िया वाला एक टिप्स शेयर कर रही हूँ आपके साथ। आप कोलगेट या पेप्सोडेंट इन दोनों में से कोई भी एक पेस्ट ले सकते हैं। और यहाँ पर आपको क्या करना है, जो भी आपके नेल्स हैं जिन पे कि ऐसे पीलापन आ चुका है, गंदगी सी लगने लगी है, गंदे गंदे से बुरे बुरे से लगने लगते हैं ना, तो इनके ऊपर आपको इसे इस तरीके से लगा लेना है। आप यहाँ पे पेप्सोडेंट भी यूज़ कर सकते हैं। तो अभी मैं इसको एक ही हाथ पे आपको लगा कर दिखा रही हूँ। आप दोनों हाथों पे इसे लगा कर अपने नेल्स को बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो ये देखिए, अभी हमने अच्छे से इसे नेल्स पे लगा देनी है। अच्छे से नेल्स को पूरा कवर कर लेना है। और अभी हम इसको पाँच मिनट के लिए ऐसे ही रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। थोड़ा सा ये हल्का सा ड्राई हो जाए ना, उसके बाद हम इसे क्लीन करेंगे। तो पाँच मिनट हो चुके हैं। तो आप चाहे तो इस तरीके से कॉटन से इसे क्या है ना, हल्की सी कॉटन को गीला कीजिए और इस तरीके से आप इसको रिमूव कर सकते हैं। आप चाहे तो डायरेक्टली पानी में भी इसे वॉश कर सकते हैं। हल्का सा हल्का सा रफ़ करते हुए आपको इसे वॉश करना है। तो इस तरीके से मैंने कॉटन को थोड़ा सा हल्का सा गीला कर लिया है और उसके बाद हमने इसको नेल्स को इस तरीके से हल्के से रफ़ करते हुए हमने इसको साफ़ करना है। तो अभी हमने इसको पानी से एक बार वॉश कर लिया। आप देखिए कितने अच्छे से नेल्स में चमक सी आ गई है। तो ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, बहुत ही अच्छे से ये नेल्स क्लीन हो जाते हैं। तो चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स। इस तरीके से जो हमारे ब्रश होते हैं ना, अक्सर ही जब ये ख़राब हो जाते हैं तो हम इन्हें फेंक देते हैं, पर आप इसे फेंकिए बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये हमारे बहुत ही क्लीनिंग में काम आ सकते हैं। तो अभी इसका एक तरीका बता रही हूँ मैं आपको। इस तरीके से आपको एक कोई भी ख़राब जो आपका यूज़ का कपड़ा नहीं है वो ले लेना है और फिर इस तरीके से ब्रश के जो ऊपर वाला साइड है ना, वहाँ पे इस तरीके से आपको उसको रैप कर लेना है। और एक हम यहाँ पर इलास्टिक लगा देंगे ताकि ये कपड़ा यहाँ से खिसके नहीं अपनी जगह से। और अभी हम क्या करेंगे, पेप्सोडेंट लेंगे या कोलगेट जो भी आपके पास हो, तो वो हम इसके ऊपर लगा लेते हैं अभी थोड़ा सा। और हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा हमने इसे लगाया है, ज़्यादा भी नहीं लगाया है। और देखिए हमारे घर में जितने भी स्विच बोर्ड होते हैं ना, जो ऐसे इस तरीके से गंदे हो जाते हैं, तो अगर हम इन्हें हाथ से क्लीन करेंगे ना, करंट वगैरह आने का डर रहता है। तो इस तरीके से आप इन प्लास्टिक वाले ब्रश का अगर आप क्लीनिंग में यूज़ करेंगे ना, तो आपको करंट का डर भी बिल्कुल भी नहीं रहेगा। आप यहाँ पे लकड़ी वाली स्टिक भी यूज़ कर सकते हैं, बस आपको यहाँ पे लोहे की, आयरन की ये कोई भी इस तरीके से स्टिक नहीं लेनी है। और अभी हमने, आप देखिए, हमने इसमें थोड़ा सा कोलगेट लगाया है, कितने अच्छे से हमारी ये स्विच बोर्ड है क्लीन हो जाएंगे, कितनी ज़्यादा इनके ऊपर गंदगी जम गई थी।
तो इस तरीके से हमें हल्के हाथों से ही रफ़ करना है और देखिए कितने अच्छे से हमारे क्लीन हो जाएँगे, बिल्कुल नई जैसी इसमें चमक आ जाएगी। बिल्कुल हल्के हल्के हाथों से ही हमने इसे रफ़ दिया है, आपकी कोई ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगेगी इसमें और बहुत ही अच्छे से आप क्लीन कर पाएँगे बिना किसी डर के। वैसे क्या हाथों से अगर हम कपड़े को क्लीन करते हैं ना तो हमें हमेशा ही हल्का फुल्का पानी वगैरह भी लगाना पड़ता है, उससे गीला होना, क्योंकि सूखे पे हम साफ़ करेंगे तो अच्छे से क्लीन नहीं होते हैं, फिर हमें करंट आने का डर लगता है। तो इस तरीके से आप कोलगेट वगैरह लगा के इसे आपको पानी वगैरह भी नहीं लगाना पड़ेगा, यहाँ पे बहुत अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। ये देखिए बिल्कुल हमारे जो स्विच बोर्ड है नए जैसे चमक चुके हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर। मैंने इस पार्ट को बिल्कुल भी स्किप इसलिए नहीं किया है ताकि मैं आपको दिखा सकूँ कि बिना हमने आपके सामने ही बिना कुछ यूज़ करे हमने इनकी गंदगी कितने अच्छे से क्लीन कर दी। तो आप भी ट्राई करके ज़रूर देखिएगा, सिर्फ कोलगेट या पेप्सोडेंट लेकर ही आप इनकी क्लीनिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं। तो फिर अक्सर ये क्या होता है ना, हम अपने घर में जो फ्रिज यूज़ करते हैं उसमें हम काफ़ी लापरवाही कर देते हैं। आपने देखा ही होगा कि फ्रिज में जो लास्टिक वगैरह लगी रहती है वो लूज़ वगैरह हो जाती है। इससे क्या होता है, फ्रिज की एयर है वो बाहर निकलती रहती है। तो उसको चेक करने के लिए आप इस तरीके से कोई भी एक पेपर ले सकते हैं और पेपर आपको यहाँ पर लास्टिक के ऊपर रखना है, फ्रिज के ऊपर नहीं रखना है। और इस तरीके से लगा के देखना है, अगर पेपर जो आपका टाइटली खींचेगा तो उसका मतलब आपकी लास्टिक ठीक है और लूज़ खिंचता है तो उसका मतलब आपकी फ्रिज की जो एयर है वो बाहर लीक हो रही है। इससे क्या होता है कि काफ़ी सारी बिजली भी, इलेक्ट्रिसिटी भी है, ये एब्जॉर्ब करती है और फिर क्या होता है, एयर निकलती रहती है तो फ्रिज कूलिंग भी अच्छे से नहीं करती है। इससे हमारी बिजली भी ज़्यादा खर्च होती है। तो इस बात का भी आप बहुत अच्छे से याद रखें। और दूसरा आपको ये याद रखना है, आप फ्रिज में कोई भी सामान स्टोर करके रखते हैं ना तो उसको हमेशा ढक के रखें। इससे क्या होता है, फ्रिज कूलिंग ज़्यादा नहीं करेगी, इससे आपकी इलेक्ट्रिसिटी भी ज़्यादा खर्च नहीं होगी। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं फ्रेंड्स, जब भी हम अपने घर में गैस यूज़ करते हैं ना तो हमारे साथ अक्सर ये प्रॉब्लम होती है ना, कभी-कभी जब हम इसको गैस को बर्नर को चलाते हैं ना तो कभी ना कभी हमारे इसमें चाय वगैरह उबल आ जाती है या roti बनाते बनाते आटा वगैरह इसमें जम जाता है। तो हम जब गैस चालू करके यूज़ करते हैं तो हम उसे अच्छी तरह से यूज़ नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उसकी लो फिर उतनी अच्छे से नहीं आती है जो उनकी क्लीनिंग करने के बाद आती है। उससे क्या होता है, आधी जो गैस है हमारी तो वैसे ही वेस्ट हो जाती है और आधी ही हम यूज़ कर पाते हैं, तो उससे हमारी गैस भी बहुत जल्दी खर्च हो जाती है, खाली हो जाती है। तो इसके लिए आपको क्या करना है, आपको हमेशा अपने बर्नर को क्लीनिंग करते रहना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने यहाँ पे इसको क्लीनिंग करने के लिए इसके अंदर जो गंदगी जम जाती है ना उसको क्लीन करने के लिए कोई भी आप एक्सपायरी टैबलेट वगैरह होती है वो उनको ले लेना है। तो यहाँ मैंने सिर्फ दो टैबलेट यूज़ करी हैं। तो ये देखिए हमने इसमें दो टैबलेट डाल दी, उसको हम पानी में अच्छे से घोल लेंगे और हम इसमें जो बर्नर होते हैं ना गैस के उसको क्लीन करने वाले हैं। तो इसमें जो भी गंदगी वगैरह लगी होती है ना बहुत अच्छे से कट जाती है। आधा चम्मच हमने इसमें बेकिंग सोडा डाला है और एक बार हम इसे चम्मच से हिला लेंगे ताकि टैबलेट है जो पानी में अच्छे से घुल जाए। और जो हमारे बर्नर है वो हम इसमें डाल देंगे।
टैबलेट को एक बार हम घोल लेते हैं। अभी ये पानी में अच्छे से घुली नहीं है तो एक बार थोड़ा हम चम्मच की हेल्प से इसे घोल लेंगे। और बर्नर को हम इसमें डला रहने देंगे पाँच मिनट के लिए, पाँच से दस मिनट के लिए आप डला छोड़ दें। इससे क्या होगा, जो भी इसमें गंदगी वगैरह लगी होती है ना, खाना वगैरह जम जाता है, वो अच्छे से फूल जाएगा। उसके बाद हम इसे ब्रश की हेल्प से क्लीन करेंगे, रफ़ करेंगे। तो पाँच मिनट के लिए मैंने इसे छोड़ दिया था। पाँच मिनट बाद हम इसे ऐसे जो पेस्ट वाला हमारा ब्रश होता है ना, आप वो ले सकते हैं यहाँ पर, और उससे इस तरीके से आपको हल्के हल्के हाथों से रफ़ कर लेना है। आप देखिए एक फ़ैन सा इसमें निकलेगा। इस सॉल्यूशन से जब आप अपने गैस के बर्नर को क्लीन करेंगे ना, बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। इनके अंदर जितनी भी खाना वगैरह जम जाता है ना, जो इनके अंदर छोटे छोटे छेद होते हैं ना, उसकी वजह से गैस अच्छे से निकलती नहीं है। और जब हम इन्हें जलाते हैं तो बिल्कुल मद्दा मद्दा गैस जलता है और उससे क्या होता है, आधा गैस हम यूज़ करते हैं, आधा ऐसे ही वेस्ट होता रहता है और फिर हमारा गैस भी जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो अगर आप इस तरीके से क्लीनिंग करेंगे ना तो इसके सारे छेद अच्छे से खुल जाते हैं। और गैस को जलाने के बाद ना बहुत ही तेज़ अच्छी से लो निकलती है, जिससे आप गैस का बहुत ही अच्छे से यूज़ कर पाएंगे। वेस्ट भी आपको बिल्कुल भी नहीं होगा जो अभी वेस्ट हो रहा था। तो इस तरीके से अच्छे से आपको क्लीन कर लेना है सारे छेद को। ये देखिए हमने इस तरीके से इसको क्लीन कर लिया। अभी हम एक बार सादा पानी से इसको धो लेते हैं और फिर हम आपको दिखाते हैं। तो सादा पानी से हमने इसे एक बार और धो लिया है। अभी सूखे कपड़े से हम इसे ज़रूर पोंछेंगे ताकि इसमें कोई भी जंग वगैरह ना लगे। अगर आप इसे गीला ही ऐसे छोड़ देंगे ना तो उसमें जंग लगने के चांस हो सकते हैं। या तो आप इसे धूप में रख दीजिए या ऐसे सूखे कपड़े से पोंछ के इसे दस पंद्रह मिनट के लिए और छोड़ दीजिए ताकि इसमें जो भी नमी है वो अच्छे से ख़त्म हो जाए। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को जाकर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए ताकि ऐसे ही नई नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो ये देखिए मैंने इसे पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दिया था, तो अब इसका पानी अच्छे से सूख चुका है। तो अभी हम इसे गैस में लगा के बहुत ही अच्छे से यूज़ कर सकते हैं। अभी आपको डिफरेंट देखेंगे जब आप इस तरीके से क्लीन करेंगे बर्नर को, और जब आप अपनी गैस जलाएंगे ना तो बहुत ही अच्छी लो निकलती है। बहुत ही अच्छे से आप इस गैस को यूज़ कर सकते हैं। आपकी गैस यहाँ पर बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो करते हैं यहीं पे, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में।